अगले दिन साम को अनिल के पिता जी बाहर गायलरी में बैठे थे अनिल वहाँ उन्हें साम की चाय देने गई थी वही अनिल ने अनीता का इसू उनके सामने निकाल दिया पहले वो भी मा की तरह गुस्ता करने लगे पर अनिल के बहुत समझाने के बाद मान गए आखिर इतने को गर्व था खुद पर कि वो एक औरत बना है अगले कुछ दिन में अनिल और ज्यादा मापापा से घुल मिल गई दोनों अनिल को बहुत प्यार करने लगे थे पर अनिल के मन में हमेशा डर लगा रहता था कि क्या होगा जब मापापा को उसकी हगीकत मालूम पड़ेगी अनिल हमेशा मन में प्रातना करती थी कि वो दिन कभी न आये पर भगवान को सायच कुछ अलग ही मनजूर था एक राज जब मापापा सोने चले गए तब सोनिया ने अनिल से कहा कि आज थोड़ा रुमांस करते हैं बहुत दिन हो गए हैं हमें एक दूसरे के साथ रुमांस हाथ रखे खड़ी थी सोनिया और अनिल के बदंग पर एक भी कपड़ा नहीं था और रुम की लाइट अन होने के कारण मा ने अनिल और सोनिया दोनों को साफ साफ देख लिया था मा को सामने देख दोनों को कुछ समझ नहीं आ रहा था सोनिया ने जल्दी से बिड़ से एक कि पापा भी आ गए, मा ने पापा को सब कुछ बता दिया, जो भी उन्होंने देखा था, मा और पापा दोनों सोच रहे थे, कि ये कैसे हो सकता है, इतने दिन हम जिसे लड़की समझ कर प्यार कर रहे थे, वो असलियत में लड़की नहीं, बलकि कुछ और ही है, पर मा को ज़ सच बताओ यहां क्या हो रहा है, वरना हम पुलिस को कॉल करेंगे, और तुम दोनों को जेल की सलाफों के पीछे पहुचा देंगे, पुलिस का नाम सुनते ही अनिल और सोनिया दोनों बहुत डर गए थे, अनिल तो मा पापा को समझाने की सोच रही थी, पर सोनिया ने बिन सारा सच मा पापा को बता दिया, अनिल की लड़की बनेने की स्ट्रगल और उसकी खुशी देखकर मा पापा दोनों पिघल गए, पर उनके मन में अब भी संदेह था, कि अनिल अब बाप कैसे बन सकता है, अनिल ने उन्हें बता दिया, कि मैं वाहर से औरत होने के साथ साथ अंतर से एक मर्द भी हूँ, और इसका परणाम ये है कि सोनिया प्रेगनेंट है, उन्हें अपना पोता मिलने की खुशी के आगे, और कुछ दिखाए नहीं पड़ा, उन्होंने अनिल को खुशी-खुशी स्विकार कर लिया, मा पापा ने अनिल को अब बेटी का दरजा भ बिलवाना चाहती थी, इसलिए अनिल ने एक दिन अपनी बेहन को अपने घर बुला लिया, बिना उसे बताए कि मा पापा आये हुए हैं, दो दिन बाद ही अनीता घर पहुच गई थी, मा पापा को इतने सालों बाद अपनी आँखों के सामने पाकर, दीदी के आँखों से आँसू बहने लगे, पर उसे डर भी था कि मा पापा उसे कुछ कहना दें, मा पापा ने दीदी को कुछ न कहकर उसे गले से लगा लिया, मा पापा का इतने सालों का गुच्सा खतम कैसे हुआ, ये उसे समझ नहीं आ रहा था, मा ने उसे बताया कि हमें मिलाने का सारा स्रे हमारी नई बेटी अनुस्का को जाता है उसी की वज़ा से हमारी आँखो बर से नफरत की पट्टी हट गई है अनीता ने अनिल को खुसी के मारे जोर से हक किया और अनिल मतलब अनुस्का के माथे पर किस किया और कहा अच्छा हुआ अनिल कि तुम अनिल से अनुस्का बन गई तुम्हारे इस बलिदान से तुमने बहुत कुछ पाया है तुमने अपने प्यार को पाया है बेहन को अपने माबाप से मिलवाया है भगवान करे कि तुम हमेशा ऐसी ही खुबसूरत और खुजबनीर हो मापापा ने भी अनिल के पास आकर प्यारा सा हक किया उस दिन के बाद सब खुशी खुशी रहने लगे अनेता अपनी पती सीवन के पास वापिस चली गई और मापापा ने अपने गाउं का घर बेज दिया और हमेशा के लिए सोनिया और अनिल के सार रहने आ गए कुछ दिनों बाद सोनिया ने एक प्यारे से बच्चे को जनम दिया लड़का होकर भी उसकी सकल लड़की जैसी दिखती थी सायद उसके मापापा दोनों औरत होने के कारण ही उसका चहरा इतना खुशूरत था तो दोस्तों कैसी लगी ये स्टोरी कमेंड करके जोरू बताईए और इस स्टोरी के सभी पार सुनने के लिए दिस्क्रिप्स्टन बॉक्स में प्लेइलिस्ट का लिंक दिया गया है तो अभी जाका सभी पार सुनिए ठैंक्स पूर वाचिंग